दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं आपके साथ एक ऐसे नाश्ते की रेसिपी जिसे सिर्फ़ आलू से बनाएँगे। बहुत आसान है इसे बनाना, खाने में टेस्टी व चटपटे लगते हैं, बाहर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट होते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम फिलिंग तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे हमने ले लिया है दो मीडियम साइज़ का आलू और इसे कद्दूकस कर लेते हैं। आप चाहें तो इसे हाथ से मैश कर सकते हैं या मैशर से इसे मैश कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने दो मीडियम साइज़ के आलू को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। ये बहुत ही स्वादिष्ट और चटपटी बनती है। फ्रेंड्स तो एक बार ज़रूर आप लोग ट्राई करिएगा इसे बनाना। तो यहाँ पे हमने आलू को मैश कर लिया, कद्दूकस कर लिया और इसकी हम फिलिंग तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने ले लिया है प्याज, ये मीडियम साइज़ का प्याज है और एक मीडियम साइज़ का टमाटर है, अदरक, लहसुन, मिर्च और सबको हम इसमें डाल देंगे। आप मिर्च अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अगर आप प्याज खाते हैं तो इसमें ऐड करिए, नहीं खाते हैं तो प्याज को भी स्किप कर सकते हैं। और इसमें जाएगा एक चम्मच नमक, आधी चम्मच ऑरिगेनो, आधी चम्मच चाट मसाला, आधी चम्मच गरम मसाला और थोड़े से चिली फ्लेक्स और थोड़े से इसमें लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच इसमें हमने ले लिया है अजवाइन, उसको अच्छे से हाथ से क्रश करके डाल देना है। और इसमें जाएगा एक चम्मच कॉर्नफ्लोर, एक चम्मच और कॉर्नफ्लोर, इसमें दो चम्मच आप कॉर्नफ्लोर डाल करके हाथ से अच्छे से इससे मैश कर लीजिए। तो यहाँ पे हमने इसको अच्छे से मैश कर लिया। इसको अच्छे से मिला लेना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हमने मिला लिया है अच्छे से और इसे छोटा छोटा बॉल बना लेना है। आप चाहे तो अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं बॉल, आप चाहे तो इसे चपटा आकार दे सकते हैं। हमने इसे गोल आकार दिया है और नींबू की साइज़ का हमने इसे आकार दिया है। आप अपने अकॉर्डिंग बड़ा छोटा बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमने सारे बॉल को बना करके रेडी कर लेना है। तो हम यहाँ पे आपको बना के दिखा दे रहे हैं। यहाँ पे हमने सारे बॉल को बना लिया है। तो चलिए अब इसकी और आगे की तैयारी कर लेते हैं हम। तो यहाँ पे हमने एक आलू ले लिया है बड़े साइज़ का और इसे अच्छे से साफ़ कर लेना है, छील लेना है।
ये नाश्ता आप शाम को बना सकते हैं चाय के साथ। अगर आपके घर में कोई मेहमान आता है या कुछ स्नैक्स खाने का मन किया, कुछ नहीं है तो सिर्फ आलू से दस मिनट में बन के रेडी हो जाता है ये नाश्ता और बहुत ही चटपटा बनता है। एक बार इसे आप बना लेंगे तो समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी सब बनाना भूल जाएंगे। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा ये नाश्ता। तो यहाँ पे हमने आलू को अच्छे से साफ़ कर लिया है और इसे कट कर लेना है। इसे हाथ में लेके ऐसे और कट कर लेना है। तो इसे मोटे मोटे कट करने हैं और बहुत बारीक कट करना है, छोटा छोटा पीस हो। तो मैं जैसे कट कर रही हूँ ना, ऐसे ही कट करना है ताकि ये तेल में जल्दी से गल जाए। तो ऐसे सारे आलूओं को बारीक मोटा मोटा छोटे छोटे पीस में कट कर लेना है और कट करने के बाद दो से तीन पानी इसे हाथ से धो लेना है ताकि ये ब्लैक ना हो, अच्छे से ये साफ हो जाए। तो हमने यहाँ पे देख सकते हैं सारे आलूओं को कैसे कट कर लिया है। एकदम बारीक ऐसे ही मोटा मोटा छोटा छोटा पीस कट करना है। पहले बीच से कट लगाना है, फिर साइड से लगाना है और फिर इसे जैसे फ्रेंच फ्राई का होता है ना, लेकिन वो लंबा लंबा होता है, इसे छोटा छोटा पीस में कट करना है। तो आप इसे जैसे मैं कट कर रही हूँ ऐसे ही कट कर लेना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमने सारे आलूओं को अच्छे से कट कर लिया है और इसे पानी में डाल के दो से तीन पानी इसे अच्छे से धो लेना है। तो यहाँ पे हमने सारे आलूओं को धो करके अच्छे से रख लिया है और उसमें हल्का सा हमने नमक ऐड कर लिया है और थोड़ी सी अजवाइन और इसे इन सारे आलूओं को जो बॉल बना के रखे थे ना, उसको अच्छे से इन आलूओं से कोटिंग कर लेना है। ये नमक से थोड़ा पसीज जाता है आलू ना, तो अच्छे से उस पर सारे कोटिंग हो जाती है आलू की। आप चाहें तो ऊपर से कॉर्नफ्लोर भी इसमें ऐड कर सकते हैं, उससे भी अच्छे से कोटिंग हो जाती है, पर मैं इसमें कॉर्नफ्लोर नहीं ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे हमने इन आलूओं को सारे आलू को सारे बॉल को हमने कोटिंग कर लिया है। देख सकते हैं अच्छे से कैसे सब आलू आलू लग चुके हैं सारे बॉल पे।
ये बहुत ही अच्छी और चटपटी बन के टेस्टी नाश्ता तैयार होता है फ्रेंड्स। ऐसे बच्चों को भी शाम को बच्चे कुछ खाना चाहते हैं तो बना के दे सकते हैं। आपके घर में मेहमान आए तो मेहमान के भी बना के दे सकते हैं। समोसा बनाना सारे लोग भूल जाएँगे खाना। ये इतनी चटपटी, इतनी टेस्टी बन के रेडी होती है। तो यहाँ पे हमने सारे बॉल को देख सकते हैं अच्छे से कोटिंग लगा दिया है आलू का। और यहाँ पे हमने कढ़ाई मेरी गर्म हो चुकी है और इसे तल लेते हैं हम। हम इसे सेलो फ्राई कर रहे हैं, आप चाहें तो इसे डीप फ्राई कर सकते हैं। इसी ग्रीन चटनी के साथ, रेड चटनी के साथ, सॉस के साथ आप खा सकते हैं। बहुत ही कुरकुरा चटपटा बनता है फ्रेंड्स। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा आप लोग ये बनाना। तो यहाँ पे हमने सारे बॉल को डाल दिया है। अच्छे से अभी इसे तल लेना है। एक साइड से मीडियम फ्लेम पे इसे पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि एक साइड से अच्छे से ये पक जाए। तो यहाँ पे हमने मीडियम फ्लेम पे रख दिया है गैस को और ये अच्छे से देख सकते हैं कुरकुरे बन के रेडी हो रहे हैं। तो एक साइड से ये पक चुके हैं, दूसरे साइड से हमने इसे पलट दिया है। ये बहुत ही कुरकुरा बन के रेडी होता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितनी अच्छी कलर आ गई है मेरे पोटैटो बॉल की। अब इसे हम निकाल लेते हैं। अब यहाँ पे हम दूसरे बॉल को भी डाल देंगे। तो चलिए देखिए यहाँ पे हमारे सारे बॉल तैयार हो गए हैं। कितने अच्छी क्रिस्पी बन के सारे पोटैटो बॉल रेडी हो चुके हैं। अब इसे हम प्लेट में लगा लेते हैं। तो यहाँ पे हमने ग्रीन चटनी के साथ इसे प्लेट में लगा लिया है और खा के देखिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा फ्रेंड्स। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि ये नाश्ता कैसा लगा। आपके घर में जब भी मेहमान आए, फ्रेंड्स आए तो उनको ज़रूर बना करके दीजिएगा। बहुत ही टेस्टी और कुरकुरा चटपटा सा बन के रेडी होता है ये आलू से बना नाश्ता मेरा। तो बाय बाय फ्रेंड्स।